Hello friends, welcome to BEST ENGLISH classes. मैं हूं प्रतीक तंवर और आज हम पढ़ रहे हैं salman rushdie का लिखा the free radio. ये एक शॉर्ट स्टोरी है और मैं इसकी समरी आपको दूंगा, पर उससे पहले salman rushdie के बारे में दो शब्द मैं बोलना चाहूँगा। ये एक ब्रिटिश इंडियन नॉवलिस्ट और ड्रामेटिस्ट हैं। 1947 में इनका जन्म हुआ था मुंबई में। इनका जो सेकंड नॉवल था मिडनाइट चिल्ड्रन, उसके लिए इन्हें 1981 में बुकर प्राइज़ मिला था। ये इंग्लिश में लिखते हैं, बट इसमें इंडियन शब्दों का बहुत ज़्यादा प्रयोग होता है। इन्हें द बेस्ट ऑफ बुकर करके भी अवार्ड मिला है। अब हम बात करेंगे इस स्टोरी की समरी के बारे में। तो ये जो स्टोरी है the free radio, ये एक रिक्शा पुलर रमनी के बारे में है। रमनी का सपना है एक मूवी स्टार बनने का, बट उसे प्यार हो जाता है, वो आकर्षित हो जाता है एक गरीब चोर की विधवा से और वो उससे शादी कर लेता है। ये 10 साल बड़ी है रमनी से, पर वो सुंदर है, पर 5 बच्चों की माँ है। एक्चुअल में उसके 7 बच्चे थे, पर 2 मर गए तो अब 5 बचे हैं। रमनी उससे शादी कर लेता है, पर शर्त ये होती है कि वो जो गवर्नमेंट का प्रोग्राम चल रहा है नसबंदी का, तो वो स्टरलाइजेशन करवाएगा, वो नसबंदी करवाएगा, क्योंकि उसे फ्री में रेडियो मिलेगा जो कुछ साल पहले लक्ष्मण को मिला था। इसका कोई दोस्त है लक्ष्मण, उसको मिला था, इसको भी वो Free Radio चाहिए। तो ये स्टोरी सुना कौन रहा है? एक बूढ़ा रिटायर्ड टीचर सुना रहा है, जो कि बरगद के पेड़ के नीचे बैठा था और हुक्का पी रहा था। तभी उसने देखा कि, अ, रमनी अपना रिक्शा खींचते हुए जा रहा है, तो वो ये कहानी सुनाने लगता है। ये कहानी इंडिया के सोशियो पॉलिटिकल इतिहास की एक इम्पॉर्टेंट कहानी है और बताती है कि जो बिल्कुल आम लोग थे, एकदम आम लोग, वो किस तरह की ज़िंदगी जिया करते थे। तो हमारा रमनी वैसेक्टॉमी करा रहा है। वैसेक्टॉमी यानी नसबंदी करवा रहा है। वो उसको ये लगता है ना सिर्फ इससे मेरी बीवी खुश होगी, बल्कि ये देश हित के लिए भी अच्छा है, क्योंकि पॉपुलेशन कम होगी और तो और इसको Free Radio भी मिलेगा। तो ये जो Free Radio पाने की उसकी कल्पना है, इससे वो बहुत खुश होता है और इतनी इतना खुश वो कभी भी नहीं हुआ था अपनी पूरी ज़िंदगी में। रमनी को लगता है कि वो बहुत सुंदर है और उसे मूवी स्टार बनना चाहिए, उसे बॉम्बे जाना चाहिए और उसका दूसरा सपना है कि उसे एक Free Radio पाना है।
अब मूवी स्टार बनने के लिए वो अपना रिक्शा तक बेच देता है और बॉम्बे चला जाता है अपनी बीवी और पांच बच्चों को लेकर, जो उसकी पत्नी के पहले से पांच बच्चे थे, कि मैं एक बड़ा फिल्म स्टार बनूंगा। और उसी ने इस बूढ़े ओल्ड रिटायर्ड टीचर को, जो कि कहानी सुना रहा है, इसमें नैरेटर है, उसको लंबी लंबी फेंकता है कि मेरे को कितनी सक्सेस मिली है और मैं कितना अमीर हो गया हूँ। जबकि सच्चाई यह है कि रमनी अपनी ज़िंदगी में हर तरीके से फेल हुआ है। वो एक लूज़र है, वो कभी सही डिसीज़न नहीं ले पाया। वो एक हस्बैंड के रूप में भी फेल है और एक पिता के रूप में भी फेल है। सो ये इस कहानी की एक शॉर्ट समरी मैंने आपको दी है। इस नॉवल को डिटेल में पढ़ें, बड़े इंटरेस्टिंग है। एग्ज़ाम में इससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट बातें पूछी जा सकती हैं वो मैंने आपको बता दी हैं। I hope ये आपको समझ में आ गया होगा। यदि चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करो, वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक दो। All the best for your exams.